पहले राजे इंद्र गौतम और अब गोपाल इटालिया क्या फस्ते जा रहे हैं केज्रिवाल गुजरात में जैसे जैसे चुनाव नज्दीक आ रहे हैं क्या आम आदमी पार्टी का हिंदू विरोधी चेहरा सामने आ रहा है पहले हिंदू देवी देवताओं को न मानने की शपत और अब हिंदूों की आस्ता पर चोट गुजरात में आम आदमी पार्टी को लेकर एक नया बवाल चुरू हो गया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को नीच कहने वाले गुजरात में आम आदमी पार्टी के अद्यक्ष गोपाल इटालिया का एक और विवादित वीडियो सामने आ गया है इस वीडियो में गोपाल इटालिया खुल कर हिंद्यू विरोध की भाशा बोल रहे हैं इस वीडियो में गोपाल इटालिया मंदिरों को महिलाओं के शोशन का घर बता रहे हैं वीडियो पीजेपी आईटी सेल के अद्यक्ष अमित मालविया ने जारी किया है इस वीडियो में गोपाल इटालिया महिलाओं से मंदिरों और कथाओं में नहीं जाने की अपील करते नजर आ रहे हैं इस वीडियो पर बीजेपी ने पलटवार किया गोपाल इटालिया के बयान पर गुजरात के गुजरात के लोगों में काफी गुस्ता है यह वीडियो से उनकी विचारधारा स्पस्ट हो रही है मन में जो विचार थे वो विचार बाहर आ गए है उन्होंने कहा कि गुजरात के नागरिकों को मंदीर में नहीं जाना चाहिए कथाओं में नहीं बैठना चाहिए मंदीरों में और कथाओं में लोगों का सोशन होता है इस से मेरे राज्यक के नागरिकों में कही ना कही उनकी आस्था पे थोस पहुचा है उनके मन में एक अलगी प्रकार का गुस्सा है मात्रम मेरे राज्य के नागरिकों में ही नहीं है उनकी पार्टी के कारेकरताओं का भी गुस्सा भाहर आया है और ये गुस्सा देखके पार्टी ये विशई से कैसे हाथ भाहर निकाले ये कोईले की खान में उनके हाथ काले हुए हैं, कैसे भाहर निकल जाएं, पुजा करने से कोई सोशन हो, इस प्रकार का एक भी केस अगर आपके ध्यान में हो, तो आप मुझे सामदर आएं गुपाल इटालिया के नया वीडियो जिसमें हो कह रहे हैं कि मंदिर जो होता है, वो महिलाओं के शोशन का घर होता है नहीं रखते लेकिन अगर जैसे गोपाल अटालिया की में बात करूँ यह पांच साल पुरानी वीडियो है अब बारती जिंता पर्टी इस बात का तो जवाब नहीं देती कि गुजरात के अंदर जो ड्राइ स्टेट होने के बाद 10,000 क्रोड की इलिगल शराब जैरिली प्रविंदर जी आप यह कह रहें पात साल पुराना वीडियो है तो क्या पात साल पहले हिंदू का अपमान करना हिंदू आस्था को चोट पहुंचाना ठीक बात था जायस था संवेधानिक था कानूनन था जो बात गलत है हम किसी भी गलत बात का समर्थन नहीं करते और ऐस देते हैं कन्वर्जन के लिए तो वहां पर यह इसी तरह की जो कस्में दिलाई जाती है हिंदू देवी देवताओं के बारे में यह पहले से जो परिकरा चल रही है कि आप आम आदमी का मंतरी था तो आपको अब्जेक्शन है लेकिन आपको धार्मी को अब्जेक्शन नही देवी देवताओं को गाली देंगे नहीं मानने की शपत लेंगे उन्होंने निदी वह दानमक्री को नीच कहेंगे आप दुपाल इटालिया को यह ले लीजे बाद बिक्शुन है आप वह भी कह रहे है कि मंदिर जो है वह मैलाओं के शोषन का घर है यह सारे खास लोग आ मा सरस्वती, मा दुरुगा, मा लक्षमी, शिवजी और विष्ण भगवान के बारे में बड़े अपत्ती जनक शब्द करे हैं उसके बारे में भी जवाब ले लीजिए ठीक है यानि आपकी जवाब देवी बनती है ना गर आप हिंदू देवी देवी देताओं को आपके नेता कुछ कह रहे हैं आम आद्मी पार्टी के नेता कुछ कह रहे हैं तो गरोबाटिया जी सबसे ज़्यादा नफरती कौन है ये सब अर्विंद केजरिवाल के इशारे पर ही तो होता है वो तो जूट बोल के कहते हैं कि जो विरोधी हैं वो कंस हैं मेरा जन्म जन्माश्टमी में हुआ है जो सत्ते नहीं है और मैं वद्ध करने आया हूँ क्या वद्ध करते हैं रागनिती में विरोधीों का इसी से होसले बढ़ते हैं और राजेंदर गौतम जो मंत्री थे जिनको आम आदमी पार्टी ने अभी तक निश्कासित नहीं किया है पार्टी से वो हमारे इश्ट भगवान की किस तरह से गलत बयानी करके और आपती जनात बयान देते हैं मर्यादा तोड़ते हैं ये भूला नहीं चाहिए दूसरा गोपाल इटालिया नफरत देखिए कि चुने हुए प्रदानमंत्री जी के लिए नीच शब्द का इस्तमाल करते हैं जो कॉंग्रिस पार्टी का भी चरित्र है मनी शंकर एयर और प्रियंकावाडरा गांधी ने भी नीच कहा ता जनता ने जवाब दिया तीसरा जो आज आपने कहा क्या जरूरत है गोपाल इटालिया की जो गोपाल इटालिया कह रहे हैं कि बेहनें और माताओं को के शोशड का अड़्दा है मंदिर मैं पूछना चाहता हूँ किसी और धर्म की पूजिस्तल को इस तरह से कह पाएंगे क्या गोपाल इटालिया नहीं कहेंगे और ये बात क्या है बात ये है कि ये नफरती चिंटू तो कही है लेकिन इनका सरगना और असली पापी अर्विंद केज्रिवाल है क्योंकि ये पाटी से निश्कासित भी नहीं करता है और दूसरी बात मैं ये कहूंगा जनता बड़ी समझदार है गुजरात ने इतिहास रचा है गुजराती जो है ना वो प्रवेश्वर्मा जैसे नेताओं पर रोक नहीं लगा थे जो केज्रिवाल के खिलाफ सरयाम अपशब्दों का इस्तमाल करते हैं वो भी तो दिल्ली के सियमें वो भी समझदानिक पद पर है विदेग जी धन्यवाद आपने ये प्रश्ट पूछा मुझे एक बात बताईए हमारी पार्टी में सर्वोच नेता और भारत के करोड़ों लोगों के लिए पूझनिये हैं श्री नरेंद्र मोदीजी अर्विंद केज्रिवाल जब नाटक करके कहते हैं मैं कंस का वद करने आया हूँ आपको लगता है कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी अर्विंद केज्रिवाल सम्विदानिक पत पे बैठे हैं उनको नहीं हटाना चाहिए उनको तुरद धटाना चाहिए और मैं फिर भी ये कहूंगा कि हाँ भाशा की मर्यादा बनी रहनी चाहिए लेकिन जब पार्टी के मुख्या हो सम्विदानिक पत पे बैठे हो तो आपकी जिम्मेदारी भी बड़ी है और आप जब तुलना विरोधियों की कंद से करेंगे तो प्रतिक्रिया आएंगी और यही बात अर्विन केजिवाल को समझनी चाहिए ठीक है मैं रोहन गुपता जी के पास जारो उसके वाल आजाया आलोग जी आपके पास आरो विश्लेशन के लिए रोहन गुपता जी आपके नेता भी कहते हैं कि मंदिर में लोग लड़कियां चेड़ने जाते हैं आपके नेता भी प्रधानमंत्री को नीच और अफशब कहकर बुलाते हैं तो क्या आपने काम ट्रांसफर कर दिया है प्रधानमंत्री भी कह रहे थी कि कॉंग्रेस पार्टी ने ठेका किसी और को दे दिया है विवेक जी पहले तो भाजपा और आम आदमी जो ए और बी पार्टी की तरह काम करते हैं वो गड़बंदर आज देश के सामने हैं मैं गुजरात से ही हूँ गुजरात में जिस प्रकार से जन्ता में रोश है भाजपा को लगा कि अब अकेले तो जीत नहीं पाएंगे तो बैसा की की जरूरत है तो आम आदमी पार्टी को लेके आए अभी गौरव पार्टी या बात कर रहे थे अभी कल की बात है बंसीदर भगत जो उनके पूर्वा मंत्री है उन्होंने जो वीडियो जाहिर किया जिसमें सरस्वती माता और माल लक्षमी का अपमान किया जो वर् देहने के बाद जो वादें वो पूरे नहीं कर पाएंगे तो हिंदू-मुसल्मान करना ही पड़ेगा अभी दख तो वह एटीम थे अब आम आदमी पार्टी भी आ गई उनकी भी मजबूरी है जो विचार है उनके नेताओं के धर्म के लिए वो चीज दिखाता है कि धर्म इनके लिए सिर्फ सत्ता का साधन है उनके लिए आस्था का विशाय नहीं है और कॉंग्रेस के लिए कभी भी धर्म के नाम पे हमने ना कभी वोट मांगे थे नाम कभी मांगेंगे पर देश की जनता देख रही है कि एक हिंदू के विरोधी ब्यायन दे रहा है एक मुसल्म मां का अपमान किया उसके लिए क्यों चूब बैठे वहां का रियक्षन है आपका अभी आप नफरती चिंटू तो आप ही है आप लोग ही है पूरे देश में नफरत आप ही पहलाते हैं इंदू दर्म और मुसल्म दोनों का अपमान करने वाले बारतियों हो इनी सकते अंग अग्रेज करन रहे थे अनग्रेज और बाजयपा मिल के करते अब आम आदमी पार्टी और बाजयपा मिल के वहि काम कर रहे है पर देश की जनता और करना पड़ रहा है रोहन गुपता जी लेकिन भी जे पी ये फैरे आप ने पंजाब दे दिया आप आम आदमी पार्टि को अर अब गुज्रात में आप लोगों ने क्लेर वाक ओवर दे दिया है सारे कॉंग्रेसी भारत जोड़ो यात्रा केरल में कर रहे हैं साउथ इंडिया में कर रहे हैं और आपने पूरा का पूरा गुजरात छोड़ दिया आम आदमी पार्टी के लिए तो बीजेपी आप पर आरोप लगा रही है देखे अभी की प्रदान मन्तरी जी ने कहा कल या परसूलिना उनका जो स्टेट मेंट था उन्हों ने कहा कि जिस प्रकार से कॉंगरेस प्रटी इजा पर्टी की 30 प्रदान मंत्री के शप्द on आप समझ के चलिए गुजरात की जनता जानती है क्या हकीकत है गुजरात मॉडल की जिस गुजरात मॉडल को बेज बेज के यहां से जो प्रदान मंत्री जी गए हैं उसका खामियाज आज हर गुजराती भुगत रहे 17 साल के बात में आज जब भाज़पा की सत्ता है तब 15 अ सर्कारी स्कूलों का रिजल्ट कम हो रहा है जहां पे शराब की होम इलिवर ही हो रही है वह गांधी के गुजरात में आके बात करें जो गांधी сотो लगाने के तैया नहीं क्या क्या गुज्रात की जनता का विश्वास जीत पाएंगे यह हवाई मेहल है अधिज्यापन के सारे यह चल रहे हैं और जैसे उत्रा खड में हुआ इनका पत्तों का बैल बिखर जाएगा जब गुज्रात का परिनाम आएगा ने लेकिन हिंदू सेंटीमेंट पर चोट करके क्य का मिलेगा अजया आलोग जी से मैं इसका एक आंसर ले लेता हूं फिर मैं गौरबाटिय जी आपके पास आ रहा हूं अजया आलोग जी आप बयान में समानता देख सकते हैं कॉंग्रेस पार्टी और आमादमी पार्टी के इस सवाल मैंने रोहन गुपता जी से पूछा था आलोग जी आलोग जी देखे विवेग जी रोहन गुपता जी को बढ़ाई कि अर्विंद के जिरिवाल कहते हैं कंसकी अलाद अर्विंद के जिरिवाल जी के प्रदेश अध्यक्ष खुले आम पहले प्रधान मंत्री का अपमान करते हैं और अंत में आज तो अती ही कर दी भगवान का भी अपमान करने से पीछे नहीं हटे राहूल गांदी कहते हैं मंदिरों में जाके लड़कियां छड़ने के लिए मंदिर जाते हैं एक दोनों पार्टी के सीर्ष नेता है एक आम आदमी पार्टी का सीर्ष नेता है एक कॉंग्रेस पार्टी का सीर्ष नेता है और उन दोनों की तुलना रोहन गुपता करते हैं बंसीलाल भगत से अगर यहीं सही है उन दोनों की तुलना अगर बंसीलाल भगत से की जा सकती है तो ठीक है रोहन गुपता ऐसे ही सोचें कि रहूल गांदी और बंसीलाल भगत एक ही पेवाने के नेता हैं यह बात पर मिंद कि आप देखिए फिर आप बीच में दो मिंट की बाद कि आप दूसरी बात आप सोचिए अर्विंद केजरिवाल जी ने नसिर प्रधानमंत्री जी का अपमान किया कंस की अउलाद कि उन्हें पूरे गुजरात की जनता का अपमान किया क्योंकि 27 साल से चुनुए सरकार को कंस मंदिर में महिलाओं का सोचन होता है यही वो केजरिवाल है से टीजी जो दिल्ली से लोगों को बस में ट्रेन में बैठा बैठा के फ्री में वैशनो देवी और अयोध्या ले जा रहे हैं तो क्या वैशनो देवी अयोध्या में महिलाओं का सोचन होता है रोहन गुपता भ को आपने अपने जूतों की नोग को बिठा रखा है जब जिसका मना आएगा एक स्टेटमेंट देगा उसके बाद सब्सक्राइब करते रहेगा अजय जी तो जड़ा बंसीदर भगत भी पूर्वा मैं तो आजितिक विश्रेशक हूं मैं देश के बार में ही बोल रहा हूं कि आपको पॉलिटिकल पार्टी के नुमाइंदों को मुस्लमानों को पठाने के लिए इसोओं को जीतों की नोग पर रखना जरूरी है क्यों अरे बताइए ना माल अभी स्वर्फटी एक मिनट बंसी लाल भगत और राहूल गांदी को एक करके आपका जनाएगा आप बोलीजेगा आजया अलुग जी हाँ आप टिपणी कीजिए ना पंदी लाल भगत बर बंसी लाल भगत एक तराजू में अगर कोई आदमी आपको एक तराजू में आज तक भारतिय जन्ता पार्टी के किसी सेश्ट्रेट से तुमने किसी धर्म के खिलाव कुछ बोला है दिखिए विवेक जी कॉंग्रेस पार्टी की हालत इतनी खराब और इतनी पतली है क्योंकि नफरती राजनिती करते हैं कि आज गुजरात में उनका स्तित्म बचा भी है ये प्रमानित करने के लिए वो अधर्णिय प्रधानमंत्री जी का विक्तव यहां पे बता रहे हैं खुद में दमखम नहीं ह रहा है कि छुप छुप के चुपे चुपे कॉंग्रेस काम कर रही है इसलिए मजबूत है लेकिन मैं एक बात कहूंगा राहूल गांदी नहीं कहाना कि लड़के लड़किया छेड़ने मंदिर में जाते हैं पहली बात क्या हिंदू भावनाओं के साथ छेड़ चाड़ करन आहत करना की राहूल गांदी की राजिती है राहूल गांदी को पार्टी से कब निकाल रहे हैं दूसरी बात याद करिये राहूल गांदी का ही बयान था हिंदूत्व का मतलब है अल्प संक्यक जो सीख हैं और जो मुसल्मान हैं उनको मार दो ये हिंदूत्व सिखाता है मै उनको बताना चाहता हूँ जिस दिन आप राहूल गांदी के खिलाफ कारवाई कर लेंगे ये नफरत कॉंग्रिस पार्टी में खुद खतम हो जाएगी क्योंकि फैक्टरी अगर कोई है नफरत पहलाने की तो वो राहूल गांदी और गांदी परिवार हैं तीसरी चीज़ दे लेकिन भ्रष्टाचारी गांदी परिवार मोडल का आपने कभी नाम नहीं सुना होगा राहूल गांदी मोडल का ये हाल है कि अमेठी पारिवारिक सीट्ती हार गए वाइनाट जाना पड़ा और कह रहे थे कि मैं राजनिती जो हैं धर्व के आधार पे नहीं करते हैं शाह भी हिंदू बन बन के राहूल गांदी अगर चांद सोचते हैं कि हिंदू का वोट मिलेगा तो मंदिर जाते हैं लेकिन जब ऐसे प्रदेश में जाते हैं जहां पे मुसल्मान अबादी समद कुके हैं और सबसे बड़ी बात है बंध कमरे में आपको सारे लीज मत खेलो इत और देखिए मुझे याद आता है इतनी तुष्टी करण की राज्जिती करते हैं इतनी हिंदू धर्म से इने नफरत है भगवान राम को कालपनिक बता दिया था और बंद कमरे में मौलानाओ से मिल रहे थे राउल गांधी कहते हैं कॉंग्रिस मुस्लिम पार्टी है ये तो आज तक किसी पार्टी ने नहीं कहा लेकिन कॉंग्रिस देप आपको मुस्लिम पार्टी बता दिया था इसलिए मैं कह रहा हूँ गुजरात की जंकता इनको ऐसा स सिखाएगी दो अंडे मिले थे इनको 26 सीटों में लोकसभा चुनाफ 14 और 19 में शुनने सीटे आई दो अंडे मिले आगे देखिएगा पूरे भारत में भी अंडा ही मिलेगा पोल्टी फार्म खोल के बैठेगी है कॉंग्रिस पार्टी अच्छा है रहा हूँ जवाब लेन मुझे बताई क्या आमाद्मी पार्टी और लेना चाहिए और क्या ऐक्षण में हो रही देरी से आमाद्मी पार्टी को गुझराड में बड़ा सेट बैक हो सकता है बड़ा जटका लग सकता है आप राजनीती के शृषक भी हैं इसलिए में आप से पूछ रहा हूँ मैं देखी जो भी सविदानक पत्यों, चाहे राज्ये के मुख मनत्रि नहीं है जाये राज्य के मुख मंत्रिय के परदानंगा यह चाहिए सम्मान के सभी अधिकारी हैं जो सविधानिक पद्पे उनका तो हर परस्थित्टी में होना चाहिए तो गुपारि इटाल्या मैलाओं का सम्मान क्यों नहीं घर पारे हिंदु धर्म में अस्ता क्यों नहीं यह उनको अगर आस्ता वाली बात भी चलिए चोड़ देता आप मेरी बात को सुने रेजंदर पाल गौपतम को मंतरी पस से हटाया गया ना हटाया गया ना हलांकि हमका कुछ इस्तीफा लिया गया ना लिया नहीं गया दिया गया इस्तीफा लिया गया मैं आपको बता रहा हूं दूसरी बात मैं आपको बताता हूं कि अभी मैं जो ब उसका उसकी जहां चोगी उसके संदर में क्या गया और उसके उपर हंड़ेट परसेंट एक्षन होगा लेकिन यह भी ता जवाब देना आपके रोल मोडल बनके घुब रहे हैं गुजराफ से उपर अपने उनको आइकन बनाया है वह आपके पार्टी का बड़ी शोटी सी ची किस जाच की बात कर रहे हैं मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ मैं आपको एक बावताता हूँ जो भाराती जनता पार्टी है वह जाथ के नाम पे परात著 के नाम पे हिंदो-मसल्मान के नाम पे भारत पाकस्तान की और नाम पर राज नितिक आती है लेकिन 27 साल से वो गुजरात के उपर कापी जाएं एक मिनट और उनको अपना रिपोर्ट कार्ड लेके जाना चाहिए जनता के पास ना की तरह तरह के पुराने वीडियो चांट चांट के डून डून कर अब उनको ये बॉखलाट किसली है करें आप दस 0itor की शराब का इंलीगल ंदा वहाँ पर ड्रस्क का दंद वहां पर रोजगार की समस्या है मैंगाई की समस्या है अप उनके ओवर बात दो चीजे ले गते हैं तमां तरह के सी मिद्ध पर बात करें मंदिरी अन्धिर को नीच कहने पर तेंगे जवाँ को रोजगार मिल जागा तो बता दीजिए मुझे अब बार्त के जनता पार्टी में भी बाइट करें आपके नेता जमीन पर क्या करें वहम आपको दिखा रहे हैं बागी रोहन गुपता जी जवाब दिना चाहरा हूं कि पास रोहन गुपता जी देखे विवेक जी अभी बाजबा प्रवक्ता, मैं उनको उस्तरा भाटिया कहूंगा क्योंकि उनका एक ओवर कॉन्फिडेंस था महाराष्टर में, डिबेट में कहा कि अगर हमारी सरकार नहीं हम लोग सर मुंडवा देंगे, तो क्या है अभी गुजरात के लिए भी सर मुंडवाएंगे देखे या अत्य आत्मविश्वास ठीक बात नहीं है, यह ओवर कॉन्फिडेंस है, वही अहंकार है, वही रावन की निशा नहीं है मैं इनको यह कहना चाहूँगा, कि 27 साल आपकी पार्टी सक्ता में है, आप नफरत की बात कर रहें, मैं आपको गिनाराओं कौन-कौन से आंदोलन चले है भुदपुर्वा सैनीक वहाँ पर आंदोलन कर रहें, सिक्षक वहाँ पर आंदोलन कर रहें, करमचारी महामंडल वहाँ पर आंदोलन कर रहें, वीसी करमचारी वहाँ पर आंदोलन कर रहें, आंगलवारी जो बहने वहाँ आंदोलन कर रहें, वनरक्षक आंदोलन कर रहें बारतिय किसान संग जो RSS की संस्ता है वो अंदोलन करती है LID के जो उमीदवार है वो अंदोलन कर रहे है पुलिस पे ग्रेड पे अंदोलन कर रहे है मालदारियों का अंदोलन चल रहा है सरकारी करमचारी का अंदोलन चल रहा है क्लास 3 & 4 ओफिशर्स महाँ पर आंदोलन कर रहे हैं मद्यान बोजन योद्ना के करमचारी आंदोलन कर रहे हैं जो कॉंट्रेक्ट एंप्लोईजे वो आंदोलन कर रहे हैं जिल्ला पंचायत आरोगे कर्मी आंदोलन कर रहे हैं ओपीडी डॉक्तर वहाँ पर अंदोलन कर रहे हैं विद्या साहिक अंदोलन कर रहे हैं कौन से कौन से अब मोडल की बात कर रहे हैं आज गुजरात में जो रूण है साड़े तीन लाख करोड पर गुजरात का रूण पहुंच गया है हर दिन पांच रेप होते हैं 27 साल के गुजरात की जनता जानती है और जो अंडे-अंडे मुर्गी बनके घुमते हो ने डिवेट में यह सारे अंडे निकल जाएंगे जब गुजरात का प्रिणम आएगा आंकार बत दिखाईए पहले उस्तरा भारी पढ़ा था अंडे बारी पढ़ेंगे सब लोग अंडे आप अपने डिलीवरी दिखाईए के 27 साल में आपने क्या किया है मैं चैलेंज करता हूं विवेट जी हर मुद्दे पर मैं डिसक्रशन के लिए तयार हूं जो भी मुद्दे पर आप आपने पर बात कीजिए तो जनता अंडे रों जी रों जी राउल गांधी तो आई रहे बिलकूब नाख करता is अब धारत जोड़ों की जो जुज़ु जी स्मर्थन मिल रहा है विवेग जी यार जै घुश्रत You यारा जैस रहा हूं जय हुरा हूं ऑलत्य जोड़ जवाप मुद्दे पर 12 कि अऊ बराहल बाल पाटे जी आपको जवाब नहीं है यह आधिकारी स्टेटमेंट है कि जब भी रिजर्व डे होगा जब भी एक दिन होता है उस दिन बिल्कुल आएंगे राहूल जी क्यों नहीं आएंगे देखें कि भारत जोड़ो का उद्देश है गुजरात में 27 साल से लोग जो शाशन देखेंगे बाजपा का जैस सवाल यह है कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से और आमाधी पार्टी की तरफ से जब भी चुनाव होते हैं आप हिंदु मुसल्मान पर चले आते हैं गौरबाटिया जी मैं उत्तर दे दूंग जो जी उस्तरा रखिये बिस्कीट क्यों आगया अजा विवेक जी शाहत कराईए बिस्कीट तो पिद्धी रखते हैं आतमे रोवान गुपता जी जादा हो रहा है देखे जो एक निवेदन रोवान गुपताजी एक सगड़ों मैं दोनों मेहमानों से निवेदन करहाँ नहीं उन प्रॉपता जी अब डिवेट हाई जाए करें एक से रुक जाए ना मेरी बात आप ने बोला उन्हें सुन लिए अप उन्होंने इतना धहरे दिखाया उन्होंने धहरे का परिशे दिया आप भी धहरे का परिशे दीजिए बात इसके बाद मुद्धोगी करें गौरवपाटि अब बोलने दिजे गोरवप जी कुछ बोल रहा इतना धेर से आप ही बोले जारे रहे रखा तीम आर अभी और पता नहीं ना जंता जब तक मूड़ोगा तब तक धहरे करवाईएगी फिर का कि करिएगा पहर परिशान हो जाएगा गौरवप जी बोलिए बोलिये बोलिये जब मैं अभी बिस्किट उचाल रहा था तो इदर उदर भाग रहे थे जंता ने बिना उस्तरे के कॉंग्लिपार्ट करा है और देखिए शांत कराईए शांत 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 गुड देखिए विवेक जी होता क्या है मैं बताता हूं ये मातम मनाते रहते हैं भारत जोड़ो इस आत्रह में आठ्विदायक गोवा के इनके भाग गए अशोग गैलोत ने इनकी मम्मी को ठेंका दिखाया का सोनिय मम्मी हमें आपकी बात नहीं सुनी है आज जो मुद्दे हैं जनता के उस पर चर्चा होनी चाहिए इन्होंने दो मुद्दे तो मेरे सामने बोले इन्हो पूरी सूची किनवादी भाईया प्रदर्शन इतना चल रहा है तो ऐसा क्यों है कि कॉंग्रिस का तब यह हाल है कि आप 25 साल से उपर हो गए सत्ता में नहीं आए लोकसवा में दो अंडे आए जो मैंने बताया इन्होंने बात करी रोजगार की मैं आपको यह देखें राजस्तान में 24 प्रतिशत और गुजरात में अब बताईए प्रत्यक्त को प्रमाण की दरूरत नहीं है दूसरी बात इन्होंने करी बाहिलाई को सुरक्षित नहीं जालू यह NCRB का आखली डेटा है एक मैं मैं डिवितन करना चाहूँ रोण बुक्ता जी लोग भी देख गता है उसका जवाब दे रहा हूँ आपने उसतुरा का था उनको उनका नाम खराब घर कर और उपर पर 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 पसनल अटाइक होगा तो आप अगर आप पर तो शेले की ठाकत भी रख्या ठीक है ठीक है नहीं यह नहीं फ़ीं गलत बात नहीं के बंदर लिए रोण बंदर के आपने शुरू आपने किया अब आप थोड़ा से ठैर रखिए मैं बिल्कुल गलत बात नहीं करता आपने क्यों पता है आपने अंडे मुर्गी की बात करने तो उस्तरा तो आएगा नाम नाम आपने खराब किया तो आपके उपर पस्नल एटाइक हो तो क्यों आप अब आप लोग पस्नल एटाइक करेंगे मैं मैं कुछ आखड़े दे रहा था मुझे देने दीजिए हाट थीक है आप गौरब भाटी अपने आपपेश करें मैंने किसी के बीच में नहीं बोला दनेवा देखिए मैंने बेरोजगारी दर के आखड़े दिये गुजरात में जो राष्टि दर है उससे एक चौताई है बेरोजगारी दर राजस्तान में सबसे ज़्यादा है 28 प्रतिशत अब बलतकार के मामले एक भी हो तो बहुत ज़्यादा है आपको मालूम है राजस्तान में 6337 और क्राइम रेट डर रेप का 16.4 गुजरात में 1.8 मतलब आप सम अशोग गैलोग कहते हैं छोटा रेप बड़ा रेप अशोग गैलोग बताते हैं उनके मंत्री बताते हैं कि रेप इसलिए बढ़ गए हैं क्योंकि जो रेपिस्ट हैं उनको फासी की सजा दी जा रही है जूटी ए फाय रोली है अब बताईए ये राउल गांदी की सोच है तीसरी बात तीसरी बात मैं पूरी सर लूँ जली से हां धन्यवाद देखिए जनता को यह जानने का हक है कि क्या बदला है 81,000 गाउं ऐसे हैं जहां 24 गंटे अब विजली आ रही है 2003 में 9000 मेगवाट विजली का उत्पादन होता था 2013 में यह बढ़के 24,000 मेगवाट हो गया प्रदानमंत्री फिर दिल्ली आ गया जी एस डीपी स्टेड ग्रॉस टोमेस्टिक प्रोड़क्ट 99,000 करोड था आज 19 लाग करोड है 2003 से 2013 22 का हकड़ा दे रहा हूँ 22 का यह 19 गुना बड़ा एजुकेशन जो स्कूल ड्रॉप आउट रेट था वो 33 प्रतिशत था वो 3 प्रतिशत हो गया गौरब जी यही आपने ठीक है आपने एक फैक्ट दिया है कि गुजरात ने कैसे पिछले 27 साल में विकास किया है रोन गुपता जिसका मैं जवाब लूगा लेकिन अजया आलोग जी के पैस पहले जाता हूँ अजया लोग जी हिंदू मुसल्मान क्यों हो रहा है फिर सवाल यह यह ना कि आप आप यहाँ पर कुछ क्रिश्न का अवतार कहते हैं जन्मास्टमी की दिन पैदा हुआ था दिल्ली में आपके नेता गाली देते हैं हिंदूों को परदान मंत्री को डीज कहते हैं गुजरात क्या आपके अदेक्षा आप अभी तक कारवाई करने में सक्षम नहीं है एक्शन लेने में आमाद्मी पार्टी क्यों ही चकर रही है देखिया अर्विन के इजरिवाल तो मैंने आपको कल के भी डिवेट में का था उनको आदतन जूट बोलने की आदत हो गई है सवाल यह उठता है कि गुजराप में हिंदू-मुसल्मान कब नहीं था अहिंदू-मुसल्मान की बीच की खाई को रोपने का काम किस ने किया यह जानना बहुत जरूरी है असी से लेके सन 1995 तक गुजरात में या तो जनता दल का यानि तो कॉंग्रेस आशन रहा इन 15 सालों में 1.500 सूपर दंगे हुए 95 सले के 2022 इस काल खंड जिसकों 27 साल कहते हैं तो सिफ एक दंगा हुआ 2002 के बाद गुजरात में एक भी दंगे नहीं हुए तो खाई पाटेंगी कोशिस किष्णे की भाजपा नहीं या सो कॉल्ड सेकुलर दलों ने कॉंग्रेस हो चाहिए उनाइटेट फ्रेंट हो सचाहिए कि गुजरात की धर्ती जो कि पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है वो मुसल्मान दस से बारा प्रतिशत हैं हमेशा उस वोट को अपने पक्षमे कोशिश सेकुलर दलों के द्वारा होते रही आज लड़ाई इसी मुसल्मान वोट के लिए हैं सचाहिए यह विस्टेशन करते हिंदू वोट को तो कोई पूछ नहीं रहा है उनको अपमान करने का सबने ठेका ले रखा है लड़ाई इ परविंदर सेटी जी एक्षन कब होगा मैं चुकि वक्त दिरे दिरे कम होता जा रहा है मैं अपसे सीधा सवाल ले रहा हूं एक्षन कब हो गो पाल इटालिया पर देखिए एक्षन जो उस वीडियो की जांच होगी उसके बाद एक्षन भी होगा लेकिन आप इनसे भी तो मैं आप कहते हैं वीडियो की जांच करेंगे अभी तीनों देवी देवताओं का विश्ण भगवान का और शिव जी का अपमान करें तो आपको आपकी धार्मिक आस्ता नहीं है आप देखिए ना रजंदरपाल गौतम यह क्यों नहीं कहते हैं दोनों पर कारवाई होनी चा मैं जवाब मांग रहा हूं सर आप मेरे से जवाब मांग रहें मैंने जवाब देदिया मैं ने का इसकी वीडियो की जहां चोगी और डेफिनेटली एक्षन होगा आप भी तो जवाब दीजिए ना कि बाकशी के ओपर पर जोबी डिस्मिलेट एक्शन होता है अगर बनता ह और एक मिनेट उसकी यह परंपरा बहुत धरम की आप जब भी दिख्षा दी जाते हैं आप मैं आप थाइलेंड गए आप नहीं मैं थाइलेंड नहीं गया मैं यह बता रहा हूं जाकर देख लिजेगा उनका जो इंटरनाशनल एरपोर्ट है बाहर निकलते के साथ आपको प् आपरोड से कैसे जब यह परंपरा चल रही है परमिंदर जी है रोन गुप्ता जी दस सेकंड में वाइंड आप कीज़ेगे गवारपाटी से रेक्शन देखे बिल्कुल देखे विवेक जी मेरा सिर्फ यह कहना है कि 27 साल के साशन के बाद जनता को जब लगने लगता है कि इन लोगों ने हमको धोका दिया है तो लोगों को आंदोलन करना पड़ता है अभी जो बाजबा प्रवक्ता आंक्रे दे रहे थे ये विदान सभा में उनकी सरकार ने आंक्रे दिए कि 3.46 लाग शिक्षित बेरोजगार है मैं आपको बता रहा हूं शिक्षित बेरोजगार बिल्ली के जनतर मंतर पे आशा वर्कर बैठी हुई है जूठ ना बोलें जी ठीक है गौरबाटे 10 सेकंड में चोड़ा रहा हूं जो आंक्रे रजिस्टर किये हैं गुज्रात सरकार ने उसके सामने उन्हों नहीं जो विदान सभा पे अंक्रा दिया है सरकार नहीं तिया है गौरबाटे जी जवाब दे लिजे फिर मैं वाइंड अप ले रहा हूं दिली में हो पंजाब में हो या गुजरात में हो आप नहीं पाप है भष्टाचारी है और जंता ये कह रही है ना रेवडी वाली आप चाहिए ना बेवडी आप चाहिए बिल्कुल सही कह रहा है दूसरी बात कॉंग्रेस को तो चिंता ये करनी चाहिए कि आप जो है आप लोगों की आपसी राजनीतिक लड़ाई तो ऐसी चुनाओं में चलती रहती है ये मसला धर्म और बाकी मुद्धों पर नहीं आने चाहिए विकास के मुद्धों की बाची थोनी चाहिए आखरी फ की आपकाल